बराबरने किमके फर्स्ट चेप्ट्र जे गई अहले आपने फूरु कहीरू इम आपने बेटरन एक्जम्पल्स आयवाण सवेड नहां बराबरने मुख्य टवे त्रोन आइग ग्जम्पल आयवाँ सवलेट जनरेटिंग प्लेंग टेक्स्ट सवलेट जनरेटिंग एच्टी एमल रिस्पॉंस और थर्ड वोज डेमो अफ लाइफ साइकल ऑफ सर्वलेट इस इट ओके तो ए आपड़े आजे कई रिते सर्वलेट ने टेस्ट करी सकाई पन ए करता पहला पन कई रिते माहो लु करी सकाई मिन्स के करी रिते आपड़े जरूरी सॉफ्वेर्स चे यहने डाउनलोड अन्य इंस्टॉल करी सकी एह हूं तमने बतावानों चूं उमारी स्क्रीन तमने बदाने शेर करू चूं और सवर्च वैन्सित्ट गाइडन एक इन्स्टॉलेशन भाइडन चूं आन्ने एक इन्स्टॉलेशन विद टेस्टिंग चे वी बे सवाइल में अल्यडी शेर करें चे गूगल क्लास्रूम थ्रूं बर्राबर इंस्टॉलेशन गाइडन छे न जै एमा में खाली एवुज बतावेलूँछे के कई रीते software इंस्टल करवा और सर्वर ने टेस्ट करवू चारेके bg file जेजे ना, installation with testing एमा में installation पन बतावेलूँछे, साथे साथे simple sublet ने, package करेली sublet ने, html file, jsp file विगेरे कई रीते testing करवू ने, एमें बतावेलूँछे, ओके, तो घणू बदूछे आ bg file मा, पन शर्वात करशो आपड़े installation थी तो साथी पहला सूं करूँ पड़े आपने, install jdk, एटले, jdk install करता पहला, आपने minimum 1.5 अथवा है न थी, उपर नो वर्जन को install करूँ जोई है, आई हमें लिंक आ पहली छे, jdk 8 माटे, तो तम यहीं थी copy करी, औने तमारा ब्रावजर मा, तम मैं पेस्ट कर सको आ लिंक ने, अथवा गूगल मा तम मैं जहीं ने लखी सको, गूगल मा, गूगल मा, डाउनलोड, jdk, ओके, एटले, एटले, आजे पैज ओपन तर से, तो यहां जो अलग-अलग वर्जिन्स घना बाद आ पेला अचे, लटेस्ट वर्जन जे चे, आ साउथी टॉप उपड से 16 छे, 11 छे, 8 छे, I will go for 8, okay, jdk 8 आपडे डाउनलोड कर सूआने ती, तो आई यहां एटले, एटले, बीज फाइन सम एट्शें चे, आउनले, क्या प्राबर ने कई उपरेटिंग सिस्टम आपड़े यूज करी रही है छे एने अनुरूप आपड़े जेडीके नी जेडीके नूँ सैट अप डाउनलोड करूँ जई हुआ त्यारे विंडोस उपरेटिंग सिस्टम यूज करूँ छूं 64-bit तम्हें 32-bit यूज करता होई तो हमारे 32-bit वाड़ू करवानु छे कोई बिजी ओपरेटिंग सिस्टम वोई तो एना पन यहां ऑप्शन्स आपेल आछे मोटा बागे बदा जे लैप्टप यूज करता होई तो विंडोस 64-bit हो जोई एमां हशे तो यहां तियों विंडोस 64-bit वाड़ी जे एकसी फाइल छे यहां आपेल छे एकसी फाइल नी ए फाइल ना यहां क्लिक करूछू और पच्छी मोट डाउनलोड करीश यहां चेक बॉक्स ने चेक कर यहांने डाउनलोड उपर क्लिक करीश करसओ तो तमने प्रॉम्ट करसे सेव माटे तमने क्लिक कर सो एटले फाइल डाउनलोड फोल्डर मा आथवा तो जया तम़र ब्राउजर कन फिगर थे यहां चेक्छ यहां सैटिंग सो एब रहमांने डाउनलोड थे लिफाइल तमने यहां जोवा है तुमने लॉगिन था वानु केसे एक्चुलि मैं तो एक लोगिन करी ने डाउनलोड कर दो तो रही हैं लॉगिन नूप पूछिए जो पूछिए तो तो में लॉगिन नूप पूछिए तो तमारे बची लॉग इन खावू पड़े औरेकलमा तो एना माटेश्य हो था कि तमये जो औरेकलमा एकाउंट्ट क्रिएट न करी वह तो करूँ पड़े और पच्छी लॉग इन करवानू लॉग इन देया पच्छी इन बदू फ्री ओ अफ चे तमये लॉग इन कर सो एकाउंट बना विन एटला तेमें डाउनलोड करी सक्षो मैं पड़ एकाउंट बनाईवू छे और मैं एकाउंट थ्रूद पेला डाउनलोड करी हो तो हमना जस्त दस मिनिट पेला पाचु तमने बता हमाटे डाउनलोड के रूद तो हवे मनेत ए लोगीन थावानू नथी कहतो पराबर सी यहां देखाईचे मारू अकाउंट ची डाग राचु लोगीन थे लोचु शाइन आउट करी नाकू तो मने पड़े लोगीन थावानू कासे यहां आपड़े लोगीन थावानू पड़े आपड़े जे क्रेडेंशल्स होया आपड़ा एना थ्रू अने पच्छी आपड़े लोगीन करिया आपड़े एकाउंट बनावी दू हो या गाउ तो अधर्वाइस एकाउंट बनाव पड़े मजा जी इन्फोर्मेशन कहीं मागता ना थी जे वो लोगीन करो हैटलाई तमने डाउनलोड करी देशे ओके अवे जे फाइल डाउनलोड थाईली छे ओके ए सपो आपड़े इन्स्टाल करशो यहां स्टेप्स वाड़ी जे फाइल से इंस्टालेशन गाइड यहां मैं अब दू बतावेलोड से बराबन फाइनली त्यारे इंस्टाल थाई जासे त्यारे फिनीशन आप्शन पन आउसे थोड़क समय ले से शेट अप चेई इंस्टाल थावा माटे नेक्स्ट देखाई चाने बदा ने यह स्ट नेक्स्ट जावा इंस्टाल काई रित करवू एतो मैं तमने फर्स्ट सम्मा पन गाइड करिया आता आउट तो इंस्टाल जावा बराबर यहां जे पीडिएफ मैं तमने शेर केरी छे एमा जेडिके 6 नो एक्जामपल आपे लूँ छेटले जेडिके 6 इंस्टाल करियो छे अने यह सेट अपस करिया छे वेरी सिमिलर्ली वी कन दो दिस फो जेडिके 8 और एनी अर्दर वर्जन अफ जेडिके ओके जो आपड़े आमां विजुके करवानों रेतुना थी आपड़े सेट अपने आप हैलों छे एक्सी फाइल अने विंडोस ओपरटिंग सिस्टम यूज करता हो एकले एक्सी फाइल डेरेक्ट हमां एक्जेकुट था यहने इंस्टॉल थाए जे आप सेट अप छेई .... Okay, it is asking for selecting the folder where I want to install the JRE, java runtime environment. It has by default selected program files, java.. I will I will not change it. Okay. I will go continue. You can see here. here it above there are at top right there are two buttons back and next I will click on next now it is installing JRE in a folder see now what will happen हमारे computer में जो इसने by default path select किया है वो है c drive और उसमें java नम का फोल्डर बन गया होगा और उसके अंदर दो फोल्डर और बनेंगे एक जडिक के लिए और एक जर एक जर एक के लिए see in program files you can see java folder is there and there are two folders inside it jdk 1.8 and jre 1.8 so these folders are created while installation process was going on you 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 झाल प्रॉंस कॉस्छी इतंग सिए venir सुखियर सस्ट कैना आप अपने को क्या करना है कि पाथ सेड करना इसके लिए क्या करेंगे हम अपने कंपूटर में जो computer पे my computer पे right click करके properties में जाना है और वहाँ पे आपको advanced system settings है ना वहाँ पे click करना है advanced system settings में जो यह dialogue box open होता है उसमें advanced नाम का tape है उस पे click करके फिर नीचे environment variables दिया गया है तो environment variables ने दो दो परकार के environment variables होते है user variables and system variables अभी जो हम करने जा रहे हैं वो क्या actually हमने जो Java install किया ना जेडी के उसका पात यहां पे set करेंगे क्योंकि देखो जब हम जेडी के install करते हैं तो Java C Java का compiler Java virtual machine सब कुछ install होता है और वो अब हमारे PC में हर जगा से वो accessible होना चाहिए हम कहीं से भी जावा के compiler को यूज कर सके इस हैतू से हमें क्या करना है environment variable में उसका path set कर देना इस से क्या होगा कि हम कहीं से भी उसको access कर सकते हैं see यहां पे path नाम का environment variable है system variables में ठीक है उस पर double click करने के करना आपको वहां बहुत से path होंगे वह आपको रहने देने है उसमें कुछ change नहीं करना है अंत में जाके last में जाके semicolon करना है अगर नहीं है तो semicolon करने के बाद आपको क्या करना है यहां पर आपका जो प्रोग्राम files में Java folder बना है उसमें JDK folder है उसको open करो उसके अंदर बीन folder है उसको open करो और फिर उपर address बार में जो path आ चुका है उसको copy कर लो select करके copy करने के बाद directly उसको paste कर दो आप यहां पर variable value में वापस एक semicolon कर दो okay कर दो वापस okay कर दो अब आपको check करना चाहिए कि क्या आपने path set किया वो बराबर है क्या आपने java install किया वो बराबर है इसके लिए आपको command window open करनी है command window में जाके जो वहाँ पर by default path आया है वहाँ पर जाके आपको दो command लिखकर try करना एक तो java c command लिखो enter की press करो और enter की press करने से अगर ये पूरा specification आ जाता है list आ जाता है options का इसका मतलब java c उसको मिल गया वापस java command लिखकर भी check कर लो तो देखो वापस list आ गया लेकिन java c या java लिखने से अगर आपके सामने ऐसी error आती है यहाँ पर unrecognized command और batch file इसका मतलब कुछ पाथ में आपसे गलती हुई है अगर आपने java को install ठीक तरह से किया है तो या तो आपकी path में कुछ गलती हो गई है ठीक है तो यह जो basic था वह हमने कर लिया कि जावा को install करना अब हमें जो next चीज है वो करना है installing Apache Tomcat क्योंकि देखो हमको advanced Java की जब application बनाएंगे तो उसको server पर deploy करके run करेंगे तो हमारे पास actual server तो होगा नहीं तो हम local server use करेंगे और Java के लिए हम local server use करेंगे टॉमकेट अपाचे टॉमकेट तो आपको वह download करना है और उसके लिए यहां पर देखो मैंने लिंक दी है आपको यह वाली कि यहां पर जाने के बाद आप download कर सकते हो उसका कोई भी वर्जन देखो मैं यहां पर prefer मेरे पास दो वर्जन से एक्चुली आप देख सकते हो कि मैंने 7 भी और 8 भी दोनो डाउनलोड करके रखे सब्सके 8 करना है आपको यहां पर तो लैफ साइड में जो पैनल में आपको डाउनलोड का ओप्शन दिख रहे है महाँ पर आप टॉंके टेट पर क्लिक करो सब्सक्राइब यास सबको ऐसा प्रोब्लम हो रहा है नहीं सर मेरे को क्लियर आ रहा हूं कर दो कि यहां भी option है टॉमकेट 8.5.65 का यहां पर डाउन्लोड पर क्लिक करते हैं थोड़ा टाइम ले रहा है यह कुछ और आगया यहां पर कि यह भी कुछ और आगया तो यहां पर यह से मैंने क्लिक कर दिया जो पेज में दिया हुआ था वहीं पर और नीचे आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो तो यहां यहां विंडोस इंस्टॉलर अभी हम विंडो के लिए इंस्टॉल कर रहे हैं ना तो कोर में 64-bit इस वेल एस 32-bit विंडोस सर्विस इंस्टॉलर इस पर क्लिक करेंगे अपाचे टॉमकेट 8.5.65 इसको सेव करो तो यह हो गया सेव ठीक है फिर आपको क्या करना है इसको इंस्टॉल करना है सेट अप डाउनलोड होने के बाद वापस राइट क्लिक करके रन एस एड्मिनिस्ट्रेटर यस अब देखो जब आप यह एक लॉकल सर्वर है इसको इंस्टॉल कर रहे हो तब अलरड़ी साइद आप सब्स पी दूसरा सर्वर है तो एक पॉर्ट पे दो सर्वर तो नहीं रह सकते तो वह जो जैंप है वह अगर आपने 10 पर इंस्टॉल किया है तो इसके लिए दूसरा पट आपको देना होगा और यह बाइड इपोल लेगा एट जरो एट झाल झाल कar निस अ कर कोई यहां पेइट ऋट टीक है रहने डोण नेक्स्ट तापर इंस्टल होगा देखो यह इंस्टल यह देखो इसको जावा चाहिए इसको java चाहिए इसलिए पहले हमने java install किया अब देखो जैसे कि हमने java पहले install कर लिया तो इसने खुद ही धून लिया कि java कहां पर है java runtime environment हमारा कहां पर है यह उसने धून लिया c program files java jre folder okay next अब देखो कहां पर यह server install होगा मतलब कि यह जो server हम install कर रहे है उसकी files उसके folders कहां पर बनेंगे c में program files में एक folder बनेगा apache software foundation फिर उसके अंदर एक दूसरा folder बनेगा tomcat 8.5 ओके वी एग्री install कि देखो जैसे इंस्टल हुआ यह हमें प्रॉंप्ट कर रहा है कि भाई रिड्मी फाइल शो करनी हो तो नहीं करनी है रन अपाचे टॉमकेट यस फिनिश कि देखो नीचे टास्क बार में अगर आप देखो तो जैसे मैंने रन का कहा नीचे टास्क बार में मुझे उसका आइकन दिख रहा है अपाचे टॉमकेट 8.5 उसको राइट क्लिक करके अभी वह स्टार्ट है मैं उसको स्टॉप करना चाहता हूं तो मुझे स्टॉप पे क्लिक करना है ठीक है तो वह सर्विस स्टॉप हो जाएगी जैसा हम जैंप में सर्वर को स्टॉप करते थे वह यहां पर यहां से होगा टास्क बा कि और आपको यह मिलेगा मॉनिटर टॉमकेट है कि सब्सक्राइट है कि वह एक्चुली मैंने थोड़ी दिर पहले इंस्टॉल था वह और इंस्टॉल कर दिया इसलिए वह पुराना शायद बता रहा है लेकिन टॉमकेट मॉनिटर टॉमकेट राइट क्लिक रनेज अडिमिनिस्ट्रेटर ओके यहां पर अपाचे टॉमकेट कोई बात नहीं आप पहली बार करोगे तो वहां से आपको रन हो गई देखो यहां से मैं वापस उसको स्टार्ट कर रहा हूं देखो यहां पर राइट क्लिक करके स्टार्ट सर्विस या फिर कनफिगर पर जाके यह विंड़ो ओपन होगा तो वहां से भी आप स्टार्ट कर सकते हो स्टार्ट पर क्लिक करने से और पुर्ट लेसे आप स्का पिलिक करो कि सर्वीस इस टार्ट हो जाएगी और जुँश टास्क पर पिर उसको आइकरने वह ग्रीन ओजाएगा में समयख मिल्द इस तो गैसे अब यह सरवर इंस्टाल हो गया, स्टार्ट भी कर दिया, सरवीस, मतलब कि सरवर को स्टार्ट कर दिया, चेक कर लेना चाहिए कि यह क्या इंस्टाल हुआ है या नहीं, लोकल होस्ट और कौन सा पोर्ट था, 80 जयो, एको यह अपना होमपे जा गया, Apache Tomcat का इसका मतलब कि हमने successfully दोनों चीज इंस्टल कर दी है Java भी और अपना Tomcat server भी Apache Tomcat अगर आपने 80 port पे install किया है Tomcat को तो के वल आपको local host लिखना है और अगर 8080 पे जैसा कि मैंने किया उस तरह से किया है तो 8080 लिखना है अके successfully run हो जाने के बाद आपको जैसे ही आप उसको टेस्ट करोगे आपको यह उसका home page देखने को मिलेगा यह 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 पूरा ना वर्जन है यह 7 और हमने जो किया वह 8 लेकिन यह installation करने के बाद installation करने के बाद जैसा कि मैंने आपको बताया हमारे PC में सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल्स के अंदर Apache Software Foundation का फोल्डर बन गया है वहाँ पे Tomcat 8.5 का फोल्डर बन गया है देखो यह सब कुछ उसके अंदर अभी आ चुका है यह सबी उसके फॉल्डर से जहां पर हम अपनी फाइल्स को डिप्लॉई करेंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले आगे बढ़ने से पहले हमें कुछ पाथ सेट करने होंगे ओके वो जो पाथ हमें सेट करने है वो यह है अब हमसे कहा है यूजर वेरियेबल का और वह भी क्रिएट करने का कहा है तो हमें पहले यहां पर न्यू पर क्लिक करना है न्यू पर क्लिक करने के बाद नया वेरियेबल जो बनाना है उसका नाम क्या रखना है जावा हम तो यहां पर जावा हम जावा अंडर्सकोर हम और उसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए मतलब कि आपका जावा इंसल जहां पर हुआ है और जहां पर उसका जेडी के फोल्डर है वो पाथ आपको देना है तो मेरे पीसी में जावा सी में प्रोग्राम फाइल्स में जावा और जेडी के यह पाथ में यहां से कॉपी करूँगा और पेस्ट करूँगा फिर सेमी ओके ओके आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट जो वेरियेबल है वो क्या है क्लास पाथ न्यू एक लास पाथ उसकी वैल्यू क्या देनी है हमें सी प्रोग्रम फाइल्स अपाचे सॉफ्टर फाउंडेशन टॉमकेट कॉमन लीब सर्वलेट एपी डॉट जार मतलब कि हमने जहां पर टॉमकेट को इंस्टल किया है न वहां पर लाइब्रेरी फोल्डर के अंदर एक जार फाइल होगी जार फाइल मतलब कलेक्शन आफ जावा पैकेजिस हम जो सर्वलेट को लिखते है न तब पता है न वो पैकेज इंपोर्ड करते है जावा एक्स डॉट सर्वलेट जावा एक्स डॉट सर्वलेट डॉट एच्टीप वो सारे पैकेजिस जावा के जितने पैकेजिस होते है न उनको भी पैकेज किया जाता है उनका भी एक यूनिट बनाया जाता है और उसको जार फाइल कहता है तो jar file is a collection of packages, तो यहाँ पे जब हमने server को install किया न, tomcat को, उसके साथ servlet API भी आएगी, क्योंकि देखो हमने जो java install किया, वो तो standard edition install किया, और हम जो development करने वाले हैं, वो तो advanced java का है, तो हमने जो jdk install किया, उसमें servlet API नहीं है, लेकिन servlet API किसमें आ गई, tomcat को install करने से, tomcat के साथ, वो servlet API भी आ चुकी है, कहाँ पे, बताता हूँ आपको, येस, program files में, apache software foundation, tomcat, देखा, यहाँ पे lib, और फिर, इसमें ये servlet API, किस प्रकार की file है, executable jar file, तो इस file का पूरा path, देखो, यहाँ पे उपर, address बार में जाना है, तो वहाँ पे lib तक का path है, लेकिन हमें तो पूरा path लिखना है, servlet API.jar तक का, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, slash करेंगे, फिर लिखेंगे वहाँ पे, type करेंगे, ser, देखो, वो आ गया, तो पूरा path अब copy करना है, servlet API.jar, देखो, यह गलती नहीं होनी चाहिए, अगर यह path आपने set नहीं किया, या गलती कर दी, तो जब आपने, जब आप अपनी simple servlet को, जो plan text वाली है न, उसको भी अगर आप compile करोगे न, तो 6 error आएगी, कितनी errors आएगी, 6 compile time errors आएगी, और वो क्या कहेगी, कि उसको http, javax.servlet package नहीं मिल रहा है, फिर उसको servlet exception class नहीं मिल रहा है, उसको http servlet request नहीं मिल रहा है, और उसको http servlet response नहीं मिल रहा है, इस तरह से 6 errors आएगी, अगर इस path को set नहीं किया, या गलती की, तो इसको यहां से copy करता हूँ मैं, फिर उसको कहाँ पर अपने को set करना है, class path में, पेस्ट, फिर semi colon, ओके, औ और एक बात आपको यहां पर बता दूँ कि मैंने यहां पर उल्ले किया है, कि class path में आपको चार path set करने है, लेकिन अपके लिए केवल हम एक ही path set कर रहे है, तो दूसरे तीन path है, वो एक्चुली क्या है, पता है, कि जब आप advanced, मतलब कि यह JWD के अलग दूसरे concepts use करोगे, जैसे कि custom tags है, कल बताया था मैंने जब आपको PHP और Java का difference बताया, तब मैंने आपसे कहा था कि PHP में हम अपने खुद के tags नहीं बना सकते, लेकिन Java में हम अपने खुद के tags भी बना सकते, tag, तो उसको custom tag कहता है, तो वो जो custom tag बनाने के लिए, inbuilt भी library है, और हम अपने खुद क चाहते हो, या उसका use करना चाहते हो, तो आपको ये दोनो library भी use करनी पड़ेगी, मतलब ये दोनो jar file भी use करनी पड़ेगी, और use करने के लिए इन दोनो jar file का path भी आपको set करना रहेगा, फिर database connectivity करना चाहते हो, access से, access, Microsoft access से, तो उसके लिए आपको ojdbc tool का use करना ये भी एक jar file है, तो जब database connectivity करोगे, access के साथ, तो आपको ये jar file भी, ये jar file का path भी set करना रहेगा, तो कहने का मतलब एक, दो और तीन, ये तीन additional jar file है, जिसका path आपको set करना पड़ सकता है भविश्य में, अभी के लिए किवाल हमें एक ही jar file की आवाशकता है, तो वो हमने कर दिया, ठीक है, फिर तिसरा जो variable है, वो है catalina home, तो तिसरा variable बनाएंगे हम यहाँ पे, catalina home, और फिर उसमें कौन सा बात set करना है अपने को, c program files, apache software foundation, tomcat, मचलब parent path, tomcat folder का जो path है न, वो अपने को वहाँ पे set करना है, देखिए, यहाँ पे apache software foundation, tomcat 8.5, बस यहाँ से उपर से path copy करना है, और यहाँ पे paste करना है, और semi column, ओके, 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 देखिए, तीनो path set कर लिए, test होने की बात आ रही है, server को test करने की, तो हमने already किया हुआ है, वापस stop करके, वापस उसको start करके, हम testing करेंगे, वापस मैं उसको अभी stop किया है, तो start कर हूँ, और start करने के बाद, अगर आपका port 80 है, तो आपको किवल local host लिखना है, और अगर आपका port 8080 है, तो इस तरह से लिखना है, जो हमने अभी देखा, ओके, ओके, तो इस वोज अल अब इंस्टोलिंग अब के लिए, ठीक है न, हमारा जो environment है, वो successfully install हो चुका है, अब हमें suppose की servlet testing करनी है, servlet को test करना है, तो सबसे पहले, हम एक servlet बनाएंगे, जो दूसरी PDF फाइल मेने आपको दी है, installation with testing, उसमें installation के आगे, जो, जितना हमने अब तक किया, उसके आगे, testing कैसे करते है, वो मैंने बताया है, ठीक है, तो आप उसमें refer करके, या यह जो अपना भी session चल रहा है, उसका recording भी मैं आप से share करूँगा, तो उसमें से भी देखकर आप कर सकते हैं, ठीक है, यस सरे recording share करना न, कर दूंगा दोस्क, देखो वो जो मैंने तीन फाइल से आपको बताई थी, वो यह additional है, यह तीन हो, नो, टेस्ट सर्वर वो भी कर लिया हमने, नो, डिपलोई एंड टेस्ट सिंपल स्टेंड एल उन सर्वलेट, पैकेजलेस, मतलब की, सिंपल सी सर्वलेट बना के अपने को टेस्ट करनी है, ठीक है न, तो मैं अभी अपना notepad ओपन करता हूं, notepad प्लस प्लस, ठीक है, और फिर यहाँ पे मैं एक सिंपल हेलो वर्ट सर्वलेट लिखूंगा, तो जैसा कि हमने देखा है अब तक कि हमें इंपोर्ट स्टेट्मेंट लिखने पड़ते हैं, जावा.io.star, यह किसके लिए है, आयो एकसेप्शन के लिए फिर इंपोर्ट जावा एक्स.servalat.star, इंपोर्ट जावा एक्स.servalat.http.star, ठीक है न, फिर पबलिक क्लास बनाना है, दोस्तों पबलिक न भूले, शब़ुष कि मैं नाम देता हूं, सर्वलेट को, माई सर्वलेट, ठीक है न, माई सर्वलेट, एक्स्टेंड करवाना है, इसको, एक्स.servalat, ठीक है, फिर सिंपल, अभी हम क्या करेंगे, सर्वलेट को डैरिकली हम ब्राउजर से रन करेंगे, उसका यूरल लिख के, तो जब हम यूरल लिख के उसको रन करेंगे, तो जो रिक्वेस्ट जनरेट होगी, वो गेट टाइप की रिक्वेस्ट होगी, कैसी हो होगा, आरीक्यू, दूसरा अबजेक्ट, एक्टीटीपी, सर्वलेट, रिस्पॉंस, और उसका नाम में क्या दूँगा, आरियस, अब यह मैथड ऐसी है, दोस्तों कि जो एक्सेप्शन फ्रो कर सकती है, तो मुझे यहां पर डिक्लेर करना होगा, फ्रोज आयो एक्सेप् एक message display करना है, client को, hello world, लेकिन वो hello world, मुझे browser पे बेजना है, यह तो server पर run होगी, और browser client की PC में होगा, तो वहाँ पे मुझे response बेजना है, तो सबसे पहले मुझे, जो response बेजना हो एक text है, है ना, तो response को, ऐसे text, बेजना मतलब कि लिखना पढ़ेगा मुझे, response को, तो print writer क object बना हूँगा, suppose, नाम देता हूँ, out is equal to, response का object जो मैंने बनाया है, यहाँ पे, res, response.get writer, ठीक है, इसके बाद, out.println, यह जो object बनाया मैंने, out, वो print writer का object है, और print writer की method है, println, उसका use करके, मैं कुछ print करूँगा, simply, hello world, ठीक है, और इतना गरने के बाद, इस file को save करेंगे, कहीं पे, मैं अपने PC में इसको save करता हूँ, अपनी जगा पे, इसको नाम दूँगा, मैं, क्या नाम देना पड़ेगा, जो class का नाम है, वहीं देना पड़ेगा, public class है, इसलिए, my serverlet, अब मेरा जो next task है, वो है, यह java file है, तो compile करना पड़ेगा, class file generate करनी पड़ेगी, जहाँ पे, मैंने save किया है, वहाँ पे जाके, इस file को मैं compile करूँगा, java c, my serverlet.java, अब, यह command लिखने से, इतना करने के बाद, अगर आपकी file successfully compile हो जाती है, इसका मतलब, कि आपने जो वो path set किये है ना, बाकी के serverlet API, वो भी सही है, मैंने बताया था, कि अगर वो path में गल्ती की है हमने, तो, यहाँ पे error आएगी, देखो, अगर मैं जाके वहाँ पे change कर देता हूँ, advanced system settings में जाके, environment variables, कौन सा था, class path, class path में जहाँ पे serverlet API का path है ना, वो मैं थोड़ा change कर देता हूँ, okay, मतलब की जो नहीं है, मैंने उसको गल्ती कर दी, for example, okay, अब मैं command prompt में जाके, अपनी serverlet को compile करता हूँ, java c, my serverlet.java, देखो, मैंने कहा था, न, अच्छे errors आएगी, च्छे errors, क्यों उसको मिल नहीं रहा, आपने जो HTTP serverlet, HTTP serverlet request, HTTP serverlet response, serverlet exception, जो यूज किया, आपने वो उसको मिल नहीं रहा, तो ये खास आपको ध्यान रखना है, कि यहाँ पे आपको गल्ती नहीं करनी है, class path में जाके, क्या था, वहाँ पे, sowlet-api.jar, अब ये मैंने जो change किया, उस change के दोरान, ये तो चालू था, running mode में था, command prompt, तो जो change में ने वहाँ पे किया, path set की है, वो change यहाँ पे apply नहीं होंगे, देखो, अभी भी वो error ही दे रहा है, तो आपको वो exit करके वापस, अगर वो चालू था, तो उसको run करना पड़ेगा, दूबारा, बंद करके, ठीक है, अब देखो, ये successfully compile हो गया आपना program, तो उसकी एक class file generate होई होगी, यहाँ पे हमने source file को, यह हमारा source code है, उसको save किया है, अब आपको यहाँ से इस class file को copy करना है, इस class file को यहाँ से, जो class file successfully बनी है, उसको copy करना है, फिर अपने server में रखना है, तो server में जहाँ पे आपका folder है, हमारा aたफ एक, यहाँ से, तो server में दeng parlar है, तो student को, यहाँ आपका फिर आपको यहाँ जहाँ से, prior ह Rich, जो da है ट्या साथर का песня है, यहाँ फिर यहाँ जो तो, ऑल्या को यहाँ से, जहाँ से, टो भमें, बने कि अपना जहां पर सर्वर है टॉमकेट 8.5 वहां पर वैब एप्स नाम का फॉल्डर है वैब एप्स उसको अपन करो वहां पर रूट नाम का फॉल्डर है उसको उपन करो फिर उसमें वैब आए एफ नाम का फॉल्डर है उसको उपन करो यहां पर एक फाइल आपको दिख रही है वैब एक्समेल फाइल इसको कहते है डिप्लॉइमेंट डिस्क्रिप्टर फाइल इसमें क्या होता है कि आपकी जितनी एप्लिकेशन्स है आपकी जितने प्रोग्राम्स है कि जो आपने सर्वर पर डिप्लॉइ की है और उसको रन करवाना चाहते हो उसका रजिस्टरेशन यहां पर होता है मतलब कि इसमें पूरा डिस्क्रिप्शन होता है उसका अभी हम इ यहां पर रखना है class file को लेकिन class file को एक folder के अंदर रखना पड़ेगा जिसका नाम में रखना पड़ेगा classes अभी वह folder यहां पर है नहीं तो बनाना पड़ेगा नाम क्या रखना पड़ेगा फोल्डर का classes और इस classes folder के अंदर आपको पेस्ट करनी है अपनी servlet ठीक है और फिर यहां पर पेस्ट करने के बाद सब कुछ हो नहीं गया है अभी अपने को यह servlet जो है न वह जब हम इस वेब आये ने फोल्डर के अंदर रखते हैं तो वह secure हो गई है यह वेब आये फोल्डर जो है न उसक के अंदर जो कुछ भी है वो client directly access नहीं कर पाएगा अगर उसको नाम पता है servlet का पाथ पता है फिर भी वेब आये फो पूरा एक शुरक्षित फॉल्डर है डायेकली उसका URL लिखने से वह accessible नहीं है यहाद है ना PHP में जब आप root folder का नाम लिखते हो तो पूरा list open होके आ जा नहीं है ठीक है ना तो वह एक तरह का अपने को जो हम discuss कर रहे थे यस्टरड़े और परसो difference between PHP and Java तो यह दूसरा एक महत्वपूर्ण difference अपने को जानने को मिला कि हम जो यहाँ पे class file रख रहे है वेब INF के अंदर वो बिल्कुल सुरक्षित है client को अगर पता हो फिर भी वो उसे access नहीं कर पाएगा हम चाहे तो ही उसको access दे सकते हैं और हम चाहे उस URL के द्वारा अब देखो हमने यह file बनाई है my tablet तो वो client के लिए ही बनाई for example उसको message देने के लिए hello world तो हमें क्या करना होगा कि यह file client को accessible नहीं है तो हमें client के लिए एक URL बनाना पड़ेगा जिसके द्वारा वो इस file को access कर पाए तो यह वेब INF file भी कहते हैं और deployment descriptor file भी कहते हैं यहाँ पर इस file में देखो शुरुवात में बहुत कुछ लिखा होगा XML वर्जन फिर web app करके एक टेग होगा उन्त में वो खतम होता होगा अपने को यहाँ पर बीच में यह जो description है न उसके बाद कुछ टेग्स लिखने है ही तो झाज सर्विलेट før 46 और अब सबरेटक क्ये इनदर साफल 20 नॉर्ड के अंदर उसके सब नॉर्ड है वह लिखना हैठसर डेस न Hybrid सबरेट को आपको कुछ नाम देना है इस class का नाम तो my servlet है, अब वो भी दे सकते हो, क्या कोई और name दे सकते हो, मैं suppose कि इसको नाम देता हूँ servlet one, ओके फिर ये node बन करना है, ठीक है, फिर एक दूसरा sub node है servlet class, वो लिखना है, यहाँ पर आपको class का नाम लिखना है, class file का नाम, class का नाम क्या है, my servlet है ना, classes के अंदर my servlet, तो यह हमने क्या किया, एक तरह से registration करवाया कि भई मेरी यह servlet, servlet का नाम servlet one, कौन सा class है उसका, जो मैंने यहाँ पर deploy किया है, deploy किया है server पर my servlet, ओके, अब उसका mapping देना है, तो उसके लिए जो node है, वो है servlet mapping, ठीक है, और फिर, आपको यहाँ पर, एक node repeat करना है, कौन सा servlet name वाला, क्योंकि servlet mapping तो, देखो, जितनी servlets बनेगी ना आपकी, उन सभी के लिए यह आप करोगे, तो यहाँ पर वापस mapping करते वक्त आपको identification देना है, कौन सी servlet के लिए, अब server उसको पैचानेगा इस नाम से, server हमारी servlet को पैचानेगा servlet one से, नाम से, ओके, तो यहाँ पर servlet name वापस, यहाँ जो उपर लिखा है, वहीं लिखना है, ओके, अब next क्या करना है, उसको mapping देना है, URL, URL mapping, तो आप इस servlet को run करवाने के लिए, कौन सा URL बनाना चाहते हूं, मैंने सब्स रखना है, hello, slash hello, hello लिखने से, मेरी यह servlet run होनी चाहिए, कौन सी servlet one, class कौन सा, उसका run होना चाहिए, my servlet, ठीके, इस take को बन करेंगे, URL mapping, ठीके, पिचना करने के बाद, अपने mapping कर दिया, और अगर आपने यह सब कुछ सहीं किया है, तो आपके servlet run होने को तयार है, क्या URL देना है, hello, localhost, 8080, slash, अगर गलती की, तो यह runtime error भी आएगी, origin server did not find a current representation, 40 target source, or is not willing to disclose that one exists, देखो, यहाँ पर आपको हर बाद, जब भी आप change करते होना, तो आपको क्या करना है, पता है, server को restart करना पड़ेगा, stop करके, यह उसको मिलने रहा है, classes के अंदर, webinf में, classes के अंदर, mysavlet.class, servlet name, servlet class, mysavlet, servlet mapping, servlet name, servlet one, url mapping, url mapping, यहाँ पर अगर गलती होती है, तो कुछ errors आ सकती है, यहाँ पर जो error आ रही है, origin server did not find a current representation for the target, so resource or is not willing to disclose the hotel to an exist, not found, उसको मिलने रहा है, हमने रखा तो सहीं जगाहा पर है, root में, webinf में, classes के अंदर, और फिर run भी उसको सहीं तरह से कर रहे है, पर बात नहीं हम देख लेते हैं, शायद इस एट लाइन्स जो है, उसमें गलती नहीं होनी चाहिए, सवलेट नेम, सवलेट क्लास, सवलेट नेम, URL पैटन, सौरी, मैंने गलती से URL मैपिंग लिख दिया है, यहाँ पे, एक्चुली URL क्या है, पैटन, शब्द यू, गलती से भी गलती नहीं हो, यह तो मैंने मुझे याद था, इसलिए लिख लिया, लेकिन आप लोग जब पहली बार लिखो ना, तो देखकर लिखना, फिर दूसरी बार तो आपको देखकर लिखने क्या आवाशकता नहीं है, इसको कॉपी करके नीचे पैस्ट कर दोगे, दूसरी सवलेट के लिए, नाम, क्लास और पैटन चेंज कर दोगे, ठीके, URL पैट रहता है इसमें, इसमें, इसमें प्लेंट टेक्स्ट सर्वलेट, क्लाइट को नहीं पता, क्या रन हो रहा है, कौन सा पेज है, कौन सी टेकनोलोजी में, उसने तो क्यबल लिखा, हेलो, डॉट कुछ नहीं है, अगर मैं चाहूं, सब उसकी यहां पे लिख दू, हेलो.html, ह है ना, तो, देखो, हेलो चला गया, अब .html, तो क्लाइट जब रन कर रहा है, तो उसके सामने इसा आ रहा है, हेलो.html, बट यह थोड़ी HTML फाइल है, यह तो हमारी सर्वलेट है, लेकिन हमने उसके लिए पैटर्न किया दिया, हेलो.html, मैं सब उसकी यहां पे लिख दू .php, सेव करना, अब देखो, यह, हेलो.html उसने याद रख लिया, ब्राउजर ने, तो मुझे यह वापस टॉप करके स्टार्ट करना पड़ेगा, कोई इतनी बड़ी समश्या नहीं है, कर सक स्टार्ट स्कॉप, अब हेलो.html को रन करेंगे, तो एरर आएगी, हेलो.html त क्लाइड को क्या लगेगा, यह पीएच्प का पेज है, उसको पता ही नहीं चलेगा कि कौन सा रिसोर्स वो यूस कर रहे है, तो इस बड़ी मच सेक्योर, यह से करना नीच से, यह मतलब यह जावा का पेज है, तो हम.php से क्लाइड को गुमरा करने की कोई आवशकता नहीं सिंप्ली रखो एहलो चलेगा, एन्यबडी, एनिडाउट? सर, वो क्लाइड पात का वो पाथ बदाजी ने खले एक पर, क्लाइड पात, यह वाला, हाँ वो सिक्षेरर वाल यास पात, यह वाला ना, कां से कोपी किया है, वो देखना है? अब देखो, मैंने कहां से कोपी किया, अपाजे, टॉमकेट, लीब, यहाँ पर देखो, सर्वलेट एपी आई है, जार फाइल, बस यहां से ही, स्लैस, सर्वलेट, कितना लिखो के तो वह आ जाएगी, फूरा कोपी कर लो, यहां से, फूरा कोपी कर लो, फिर वहाँ पे जाके, पेस्ट कर दो, ओके, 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 आया समझ में? से, तो एक और सवेलेट बना ले था ठीक के ना, यह जो मैं सवेलेट है वो सिंपल प्ले, कि सिंपल प्लेन टेक्स्ट जन्रेट कर रही है हम एक इसको कॉपी करके पूरा कि दूसरा सर्वलेट बनाते हैं कि एच्टेमल रिस्पॉंस ठीक है ना इस सर्वलेट का नाम हम रखेंगे क्लास का नाम रखते हैं एच्टेमल सर्वलेट जस्ट फोर अवर कन्विनियन्स ओके एच्टेमल सर्वलेट और इसको सेव भी करेंगे हम एच्टेमल सर्वलेट के नाम से और इसके अंदर कि पहले मुझे देखो जब हम कुछ कहते नहीं है ब्राउजर को कि हम क्या बेज रहे हैं तो बाइडिफोल्ट क्या होता है माइम टाइप कि मल्टी पर्पर्पर्ज इंटरनेट मेल एक्सेंशन बाइडिफोल्ट टेक्स्ट प्लैन होता है लेकिन अब हमें एच्टेमल बेदना है तो उसको बताना पड़ेगा बताने के लिए रिस्पॉन्स कि डाट सेट कंटेंट टाइप टेक्स्ट अब्लिक एच्टी एमल फिर आप अपना एच्टीमल रिस्पॉन्स बैठ सकते हो कुछ भी वैलिड एच्टीमल का कॉड लेकिन लिखना पड़ेगा डबल कॉड्स के अंदर यह गलती मत करना अछलो तो ऑस्टीमल के लिखने तो दोबर आए इस सघ्टीम ड़नाम को अब हमें कंपाइल करना होगा जिसका नाम हमने रख्धा हैक लास का नाम फाइल का नाम सौरी पहिल और जावा ओंगे कंपाइल अब आपको क्या करना है यहां से कलाष्ट फाइल को कोपी करना है html servlet.class इसको पेस्ट करना है आपको tomcat के अंदर वेब apps पिर रूट के अंदर वेब आने classes और यहां पे पैस्ट इतना करने से servlet run तो नहीं कर पाओगे web.xml में जाके यह जो नई servlet बनी है उसके लिए वापस यह configuration करना पड़ेगा इसका नाम में रखता हूं सब्सक्राइब टू क्लास कौन सा इसका html servlet servlet 2 अब इसके लिए में url रखता हूं सब्सक्राइब डेमो ओके डेमो ओके डेमो ओके तो यह हो गया अपना html response वाला servlet अब देखो जब हम web application बनाते हैं तो उसमें html की page भी हो सकते है उसमें यह अपनी servlets हो सकती है तो जैसा हम php में करते हैं और करते थे है कि html files भी local PC से रन नहीं होनी चाहिए वह भी कहां पर रखनी चाहिए अपने को server में रखनी चाहिए है ना तो suppose हमें एक html file बनानी है तो उसको हम कहां पर रखें देखो यहां पर simple सा हम html का file बनाते है यह अपना html का page इसमें कुछ भी हो सकता है valid html html के forms figure इस file को मैं अभी save करता हूं मेरे local drive में इसको मैं नाम देता हूं first.html अब इस file को हमें run करने के लिए कि उस पर double click नहीं करना है उसको copy करके server में रखना है तो कहां पर रखते हम html को यहां से copy करेंगे और फिर उसको web inf के अंदर नहीं रखना है क्योंकि देखो html page जो हमारे होंगे न वह ऐसे होंगे कि जो हम directly client को access देना चाहेंगे और उस html file में जो form या कुछ ऐसा होगा जिस पर वह submit करेंगा click करेंगा तब अपनी servilator होगी अगर हमने इस html page को भी यहां पर रख दिया web inf के अंदर तो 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 client उसको access नहीं कर पाएगा क्योंकि उसके लिए हम web.xml में कुछ नहीं लिखने वाले इसलिए root folder के अंदर वापस बताता हूं web apps में root folder के अंदर बारो बार आपको यह रख देना है first classes कहां पे web inf के अंदर और html file को कहां पे रखा यहां पे बाहर फिर आपको run करवाने के लिए यहां पे लिखना है localhost और first.html यह आपका server से run हुआ html page ज्यादा बेतर रहेगा अगर आप root के अंदर directly बहुत सारे html page हों के तो यहां पे पूरी भीड हो जाएगी तो एक नया folder बना कि उसके अंदर सब अपने folders के रखो जैसे कि यहां पे मैं folder बनाता हूं html s और फिर इस file को मैं रखूंगा इस folder के अंदर तो folder के अंदर रख दिया है तो अब मुझे run करने के लिए क्या लिखना पड़ेगा localhost 8080 slash folder का नाम slash file का नाम इस तरह से ठीक है और उसी तरह से जेस्प के page भी होते है simple सा मतलब की जेस्प का page मैं आपको बताया था कि वह भी PHP जैसा ही है कि इसको मैं नाम देता हूं first java server pages ठीक है तो यह आपका jsp का page ठीक है इसको हम रखेंगे रूट में परस्ट.jsp और उसको रन करवाने के लिए लोकल अस्ट 8080 slash first.jsp ओके देखो जेस्प का page है ना वो PHP के page की तरह ही उसमें html का code होता है और जरूर जहां पर dynamic content की वहां पर java का code लिखते हैं अब java का code कैसे लिखते है उसमें तो आगे जाके हम देखेंगे बट उसके कई तरीके हैं यहां पर मैं आपको simple सा एक आपको example देने के लिए बता रहा हूं कि यह हम सपोस्कि यहां पर java का code लिख रहे हैं हमें date डिस्प्ले करनी है current इंपोर्ट नहीं कर रहे हैं इसलिए हम उसका fully qualified name लिख रहे है date class जो java में available है न उसका new java.util.date इसको save कर दिया यहां पर मैं लिखता हूं टूडेश डेट इस फाइल को वापस copy करके changes किया है न तो प्रेस्ट करना पड़ेगा कुछ error आई है यहां पर semicolon semicolon अच्छा semicolon लिखा है न वो semicolon यहां पर नहीं आएगा जब हम इस syntax का इस्तिमाल करते है is equal to वाली इसको jsp expression कहते है उसमें semicolon नहीं आता अगर हम यह is equal to अटा दे तो फिर semicolon करना पड़ता है वो हम बाद में देखेंगे यह तो just for your kind information scriptlet कहते है उसको semicolon वाले को यह jsp expression है तो उसमें semicolon की आवश्यक्ता नहीं रहती चेंज किया है तो वापस यहां से copy करके root में paste देखो यह अपना jsp का bet देखो यहां पर जो time display हुआ वो dynamic है तो उसके लिए html तो कुछ provide नहीं करता तो हमने वहां पर java का code लिखा जैसे php में php का code लिखते थे उसी तरह से और आपको simple सा और familiar भी लगेगा कि यह तो php जैसा ही है और दूसरी एक बात कि jsp के page को यह jsp के page को लिखने के बाद मुझे web.xml में कुछ करना नहीं रहता इसके बारे में कर सकते है html के लिए इस ऐसा नहीं लिख सकते जैसप के लिए लिख सकते अगर हम चाहे तो तो कि otherwise directly you can write first.jsp और जैसा कि मैंने आपको कहा था यह अलग folder बना के रखना चाहिए सब कुछ तो यहां पर सब्सक्राइब बना ले जैसपी एस और अपनी जैसपी फाइल जो है उसको इस folder के अंदर रख दे तो बैतर रहेगा फिर रन करने के लिए हमें यहां पर लिखना पड़ेगा लोक जैसपी तो डायरेक्ली एक्सेसिबल रखा वो इसलिए रखा कि जैसपी ज्यादे तर मैंने कहा किसके लिए है क्लाइंट को प्रेजंट करने के लिए तो क्लाइंट उसको रन करवाएगा डायरेक्ली तो वो देख पाएगा और जो एक्षिल प्रोसेसिंग हो रहा है कंट् सकते हैं हम अपने जेश पी देखो हम अपने जितने भी पेज ऐसे है कि जिसको हम सुरक्षित रखना चाहते हैं हमें उनको कहां पर रखना चाहिए वेब आइनेफ में आपके जो भी पेज जैसे है कि जिसको आप सुरक्षित रखना चाहते हो उसको आपको वेब आइनेफ के अंडर रख देना है ठीक है इस तरह से अब वेब आइनेफ में आप रखोगे तो क्लिएंट डिरेक्ली उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा अब देखो यहां समय नहीं हटा दिया यह फॉल्डर जो था जिसमें जैस्पी फाइल थी वहां से हटा दी तो क्लाइंट अब उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा किसी भी दरह से नहीं क्योंकि आप तो वह कहां पे हैं हमारी वेब आंफ के अंदर वेब आयनफ इस नोट एक्सेसिबल तू चैल patio और अगर हम ऐसा करते हैं किव Еब आइनफ के अंदर रखते है जैस्पी फाइल को और क्लाइंट को करवाना करवाना देना चाहते तो फिर हमें web.xml में लिखना आवश्रक हो जाता है जैसे हमने sublet के लिए लिखा उसी तरह से jsp के लिए लिखना पड़ेगा sublet class नहीं आएगा बट jsp file ऐसा आएगा file का नम क्या है first.jsp और उसका url जो भी देना चाहते हो आप suppose कि मैं first ऐसा देना चाहता हूं first इसको save करके run करवाने के लिए क्या लिखना है localhost 8080 और cable first url pattern url pattern sublet name sublet name sublet name sublet name base key file थिए बटाई बटाश थे चाहते है कि कुछ गल्पी शायद हो सकती है इसमें जैस्पी फैल के लिए थोड़ा थोड़ा अलग रहता है मैपिंग तो देखो आपको यह एक और चीज़ यहां पर नौट करनी चाहिए कि सब्लेट का मैपिंग किया तो भी मैंने सब्लेट लिखा और जैस्पी का मैपिंग किया तो भी मैंने सब्लेट लिखा वो इसलिए क्योंकि हम जब जैस्पी फाइल लिखते न यह जैसे ही यह जैस्पी फाइल पहली बार रन होने के लिए रिक्वेस्ट आएगी तो यह जैस्पी फाइल कनवर्ट होके सर्वर में एक सर्वलेट बन ज यह तो डियाविपर की के लिए है कि हम कम लिखकर ज्यादा आचीव कर सकते क्योंकि ज्यस्प्र में कम लिखना पड़ता है यह ना देखो कहां पर यहां यहां यूर्ल प्रेटर ने ज्यस्प्र का मैंने शायद यहां पर आपको बताया तो है कि इस फाइल में यहां पर जैस्पी अच्छा वह अच्छा वह एट लाइन्स वाला साइट अच्छा वह एट लाइन्स वाला है इसमें नहीं है क्योंकि वह एक्छुली वह जो कांसेप्ट है जैस्पी का वह लेटर चैप्टर्स में है और कंटिग्रेशन भी उसका है तो वह मैंने साइद नहीं इसमें नहीं है हम गूगल से पुछ लेते हैं कि वह एक्छली जो टॉपिक है ना जैस्पी का मेपिंग करने का वह वो पिछली से लेबस में नहीं है वेब xml इन लेबसी र데 मैपिंगजस्प्व विल वेब.xml अब जर्व लेट यॉर्यल पैकर्ण सवलेट नेम डर्ट प्रेट प्रेट जर्वलेट नेम जर्वलेट नेम जर्व फायल तो यह को हमने पहले भी लिखा दा ना यॉर्यल पैटन इसके कहीं फायद है जैस्पी पेज को भी इस तरह से मैप करने के वह आपको बाद में बता चलेगा है लेकिन अभी हम यहां पे जो हमने किया था सवलेट सवलेट नेम फिर जैस्पी फायल जो पहले लिखा था वह सही था एक्चुली जैस्पी फायल और यहां पे जैस्पी फायल जैस्पी फायल फस्ट डॉट जैस्पी एशा ही नाम है ना फस्ट जैस्पी और मैपिंग करना के लिए सब्सक्राइब लेम माइजस्पी माइजस्पी यूरल पैटन यूरल पैटन फर्स्ट तो हमने भी तो यहीं किया था अब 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 इनिशेल लेवल में यह सब कुछ आपको करने की आवाशकता नहीं है लेकिन यह सब आपके नॉलेज के लिए मैं आपको बता रहा हूँ ठीक है कि हम जेयस पी को भी कर सकते हूं कि जेयस पी तो आगे जाके आएगा लेकिन अभी अभी जिस्ट आपको यह अभी तो आपको केवल सवलेट को रण करवाना है ठीक है और जेस्पी जो है वह तो सिक्स्ट चेप्टर से शुरू होगा कुछ गलती तो नहीं हो रही है ना कहां पर रखा है उसको रूट में वेबाइनिक में परस्ट जड़ जेस्पी इसको क्लासिस के अंदर रख जाते है फ्रस्ट जड़ जेस्पी को अभी भी नहीं मिल रहा है उसको वेबाइनिक में परस्ट जड़ जेस्पी को छो अंदर्य धस्पी Candelman कि अमाले। कि में वे लुह चुह टो कि अ कि कि अ कि कि अ अ कि सही तो लिकाह है को लिखने के लिए स्वेस्ट से सुरू करना है फस्ट जट प्रेस प्रेस्ट इस इस इंद एप्लिकेशन रूप डिरेक्टरी अच्छा रूप डिरेक्टरी में है तो मतलब कि इस जैस्पी फाइल को अगर हम रूट के अंदर रखते है यहां से निकाल के उस्ट में तो फिर उसको रन करने के लिए यहां पर स्लेश लिखना पड़ेगा मतलब कंफिगर करने के लिए कि इसे ही तो कहने का मतलब हम जैस्पी को भी यूरल और यूरल मैपिंग कर सकते मतलब कस्टम यूरल इसको चुली कहते क्योंते क्या है पता है यह 자um पीटन देते हैं उसको यूॉरल कहते हैं ये हमने करें किया हॊत ह। इस दे रहे होते हैं और चार्प क्स्टम करके यूरल 메 यूरल कम तो इसको इसको कस्टम यूरल का यहिए अ तो मैंने आपको परसो बताया था कि हम PHP और जब Java की बात करते हैं डिफ्रेंस की तो यह जावा में हम custom URL mention करते हैं तो client को actual file के बारे में पता नहीं रहता कि कौन सी file है नाम क्या है क्या run हो रहा है उसके सामने ये भी उसको पता नहीं चलेगा लेकिन वापस आपसे कहता हूं कि अभी के लिए केवल आपको sublet को run करवाना है ठीक है तो कि JSP तो आगे जाके आएगा लेकिन आज जो बात हुई तो मैंने आपको वह भी बता दिया HTML और JSP लेकिन JSP लेटर चेप्टर में आएगा ओके तो किसी को कुछ डाउट है तो वह भी पुछ सकता है